नमस्कार, मैं bhasha और आप देख रहे हैं NewsClick पर khoj khabar कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार न्यू इंडिया, नए भारत के निर्माण की बात कर रहे हैं और हम सब देख रहे हैं कि किस तरह से यह जो उनका न्यू इंडिया है, नया भारत है, इसके लिए जो कदम बढ़ा रहे हैं एक एक करके, वह क्या है। इसका एक ताज़ा तरीन उदाहरण, बानगी एग्जाम्पल हमें दिखाई दिया काशी की जो उनकी लकदक यात्रा है, जो एक बहुत बड़ा मेगा इवेंट है, जिसको देखकर देश दुनिया में बिल्कुल दूसरे ढंग का संदेश दिया जा रहा है। यह अकारण ही नहीं है कि वहां जाकर प्रधानमंत्री को याद आते हैं औरंगजेब, याद आते हैं शिवाजी और भी ना जाने क्या-क्या। और मजे की बात है कि जिस समय देश बेरोजगारी के रसातल में गया हुआ है, जिस समय महंगाई सर चढ़कर बोल रही है, उस समय हमारी आपकी सरकार हमारे आपके पैसों से ही करोड़ों रुपए खर्च करके इस तरह के इवेंट कर रही है। हमने देखा कि सैकड़ों कैमरे लगे हुए हैं, हर एक कैमरे के सामने अलग-अलग ढंग से पोज करते हुए प्रधानमंत्री हैं। एक ही दिन में 4-5 डिजाइनर कपड़े पहनते हुए वह फोटो खिंचाते हैं और उस शिव शंकर के नाम पर डुबकी लगाते हैं जो आदि से अनंत तक की यात्रा भभूत लगाए, सांप को गले में डाले, गंगा को जटा में थामे, सादगी का पर्याय के रूप में भारतीय जनमानस के चेतन अवचेतन में बैठे हुए हैं। बहरहाल, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी मां से मिलने को भी एक इवेंट में तब्दील करते हैं और वहां भी कैमरों की फौज के साथ जाते हैं, तो यहां तो भोले शंकर के जरिए उत्तर प्रदेश के चुनाव को साधना है और किस तरह से साधा जा रहा है इसका लाइव कवरेज हम आप सब देख रहे हैं। जो राजनीतिक उठापटक उत्तर प्रदेश की धरती पर चल रही है, उसे बहुत ध्यान से देखने और समझने की जरूरत है, क्योंकि निशाना सिर्फ 2022 नहीं 2024 भी है। बात सिर्फ ठाकुर और ब्राह्मण समीकरण में जो गड़बड़ी चल रही है उसकी ही नहीं है। योगी मोदी के समीकरणों को निपटाने की ही बात नहीं है, उसे सुधारने, बिगाड़ने या पावर टसल जो चल रहा है उसकी बात नहीं है। हिंदुत्व के सबसे चमकते चेहरे के रूप में कौन अपना चेहरा स्थापित कर पाएगा, बात सिर्फ इसकी भी नहीं है। या फिर किसानों की नाराजगी को कैसे मैनेज किया जाएगा, यह सब सारा का सारा जो समुद्र मंथन है वह उत्तर प्रदेश की धरती पर चल रहा है। अब विष और अमृत में फंसा यह जो हमारा लोकतंत्र है, इसकी गति यह हो गई है कि ऐसा लगता है कि जो मिथकीय जातक कथाएं हैं, जिनको हम किताबों में पढ़ते रहे हैं, जहां एक राजा होता था, उसका भव्य दरबार होता था, दरबार में अलग-अलग ढंग के लोग होते थे, यह सब कुछ इस भारतीय लोकतंत्र में देश के संविधान के साथ-साथ मौजूद होने लगा है और इसकी गूंज बहुत दूर तक दिखाई दे रही है और एक दूसरे ढंग से भारतीय राजनीति की परिपाटी स्पष्ट हो रही है। धर्म, राजनीति और हिंदुत्व की जो प्रयोगशाला चल रही है, बनाई जा रही है, इसके शंखनाद हमें आपको सबको सुनाई दे रहे हैं। और हैरानी इस बात की है कि एक सेक्शन, एक हिस्से को यह समझाने की कोशिश हो रही है कि भारत का गौरव एक हजार साल बाद इस तरह से विकसित हुआ है, देश को एक नया राजा मिला है। यह सब उस समय चल रहा है जब देश में जो बुनियादी सवाल हैं वह मुंह फाए खड़े हुए हैं। इसी कड़ी में लखीमपुर खीरी में मारे गए किसानों और पत्रकार पर गठित एसआईटी की जो रिपोर्ट है, जो उसने अदालत को सौंपी है, उसे देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। एसआईटी ने खुलकर साफ-साफ शब्दों में कहा कि गृह राज्य मंत्री, केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा सीधे-सीधे दोषी हैं। जानलेवा हमला करने, अंग भंग करने की साजिश संबंधी तमाम आरोप उन पर लगाने की तैयारी की। एसआईटी साफ-साफ कहती है कि जिस तरह से मामला सामने आया है, जिस तरह से जो खबरें सामने आई हैं, उससे यह लगता है कि यह इरादतन की गई हिंसा थी, यानी गैर इरादतन हिंसा नहीं थी। सोची समझी साजिश के तहत किसानों के ऊपर केंद्रीय राज्य मंत्री के बेटे ने एसयूवी चलाई, जिसमें लोग मारे गए, एक पत्रकार की भी मौत हुई। अब आप देखिए कि यह सब कुछ उत्तर प्रदेश में तकरीबन एक ही समय हो रहा है। जिस समय प्रधानमंत्री काशी में लकदक इवेंट कर रहे हैं, बैठकें कर रहे हैं, फोटो आ रही हैं, लाइव कवरेज हो रहा है, ठीक उसी समय हमारे सामने एसआईटी की यह पूरी की पूरी खबर सामने आती है। क्या इनमें कनेक्शन पाया जा सकता है? क्या हम और आप यह सोच सकते हैं कि जब तीन कृषि कानूनों को वापस करके हजारों लाखों की तादाद में जो किसान वापस गए, उनकी जो सबसे अहम मांग है कि लखीमपुर खीरी में जिस तरह से किसानों की हत्या हुई, पत्रकार की हत्या हुई, उसका न्याय हो, उस पर जो गठित एसआईटी है वह यह जांच रिपोर्ट सामने लाती है। यानी सरकार जो एक तरफ से पूरी कोशिश कर रही है कि किसान आंदोलन से जो उपजा आक्रोश है, इसका पॉलिटिकल फॉल आउट, इसका राजनीतिक हश्र या राजनीतिक कीमत उसे ना चुकानी पड़े उत्तर प्रदेश के चुनाव में, उसका माहौल तकरीबन एसआईटी की यह जो रिपोर्ट है यह बताती है। इस पर बहुत तीखी निगाह हमें और आपको बनाए रखनी पड़ेगी कि आखिर lakhimpur में जो हुआ, जिस तरह की हत्या हुई, सरेआम हुई, वीडियो कैमरे में कैद हुई, जिसमें हमारे एक पत्रकार भी गए, वह सब कुछ जिस पर इतने समय से चुप्पी है, लीपापोती करने की कोशिश है, और जब हम और आप बात कर रहे हैं उस समय तक केंद्रीय गृह राज्य मंत्री को हटाया नहीं गया है मंत्रिमंडल से। ऐसे में एसआईटी की यह रिपोर्ट आना, इसका राजनीतिक पर्याय क्या है, राजनीतिक अर्थ इसका क्या होगा, किस तरह से आगे की लड़ाई चलेगी और यह जो आंदोलन पूरा चल रहा है इसकी धार किस दिशा में मुड़ेगी। जिस समय हम आप तमाम तरह के विकास की, चमचमाते पोस्टरों की, विज्ञापनों की भरमार में घिरे रहते हैं, उसके शोर में घिरे रहते हैं, उस समय जो ज़मीन पर हो रहा होता है अक्सर वह अनदेखा रह जाता है, अदृश्य रह जाता है। मध्य प्रदेश के भोपाल से जो खबर आई है वह ऐसे ही अदृश्य भारत की है। वहां पर 20 फीट के करीब गहरे सीवर में दो भारतीय नागरिकों को उतारा जाता है और कोई सेफ्टी गियर नहीं, कुछ नहीं, दोनों मर जाते हैं, या यूं कहिए कि दोनों की हत्या यह सिस्टम सीवर के अंदर कर देता है। यह तब है जब मध्य प्रदेश से लेकर उत्तर प्रदेश से लेकर पूरे भारत में, देश की संसद में सीवर में मरने वालों के बारे में, मैला ढोने वालों के बारे में बिल्कुल दूसरे ढंग का झूठ एक के बाद एक बोला जाता रहता है। कायदे से 2013 के कानून के बाद और 2014 में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद किसी भी भारतीय नागरिक को सीवर सेप्टिक टैंक साफ करने के लिए उतारना गैरकानूनी है। It is a criminal act. लेकिन हम सब जानते हैं कि यह खुलेआम चलता रहता है। शायद इसकी बहुत बड़ी वजह है कि सीवर और सेप्टिक टैंक को साफ करने वाले उस संपन्न बिरादरी से नहीं आते जिसकी जीवन और मौत की चिंता यह सिस्टम करता है। मरने वाले सारे के सारे दलित समुदाय या बहुत ही मार्जिनलाइज कम्युनिटी के होते हैं। यहाँ पर भी जो मामला सामने आया है वह वैसा ही हृदय विदारक है। जो इसकी वीडियो है जहाँ पर लाश को खींच के निकाला जा रहा है, वह रोंगटे खड़े कर देने वाला है। वह यह बताता है कि जिस तरह से ये 17-18 साल का लड़का जो भोपाल पहुंचा था अपने पिता के पास ताकि वह पढ़ सके, पढ़ाई के लिए वह पैसा जुटाने के लिए कुछ काम कर रहा था, रोते हुए उनके पिता बताते हैं कि किस तरह से उन्होंने अपने बेटे को पढ़ाने के लिए जो सपने देखे थे वह सब सीवर में डूब गए।
बच्चे का क्या नाम था?
भारत सिंह।
क्या कब कब से काम कर रहे थे बेटा आपके?
भारत सिंह। काम कर रहे थे इस कंपनी में।
अच्छा, कल कुछ बात हुई थी आपके बच्चे से?
कल खाना खा के फिर सुपरवाइजर आया, लेके गया।
हम्म। हम्म। आपको कितने बजे पता चला?
दो ढाई बजे तक लेके गया वो कल।
कार्रवाई में आप क्या सरकार से क्या मांग करना चाहेंगे?
क्या बोलूं?
इस इस तरह के हादसे ना हो कुछ।
ये जो तमाम हत्याएं हैं इनकी याद करनी इसलिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो चमचमाते हुए लाइव कवरेज होते हैं, चाहे वो काशी हो या बाकी घटनाएं, वहां से यह भारत हमारे आपके जहन से, हमारे आपके दिमाग से गायब हो जाता है। हमें लगता है सब कुछ वैसे ही चमचमा रहा है, सब कुछ वैसे ही लेज़र लाइट जैसे चमकती है, अयोध्या हो या काशी, सारा देश उसी तरह का हो गया है। इस पूरे मसले पर हमने बात की bezwada wilson से, जो सफाई कर्मचारी आंदोलन के नेता हैं और लंबी कानूनी लड़ाई लड़ने के बाद sewer septic tank stop killing us एक बहुत अहम कैंपेन चलाते रहे हैं। विल्सन NewsClick में आपका स्वागत है। भोपाल में अभी फिर दो लोग सेप्टिक टैंक में मरे, जिसमें एक नौजवान लड़का 17-18 साल का पढ़ने वाला बच्चा था। ये जो संसद में सरकार कुछ बोलती है, ज़मीन पे कुछ हो रहा है।
सीवेज डेथ तो ये नया नहीं है, हर दिन हो रहा है। ये अभी ये तीन महीने के अंदर कम से कम अठारह लोग ने देश भर हर जगह ने मर चुका। सो सरकार का सब जानते हैं, वो सरकार पार्लियामेंट पे ऐसे झूठ बोल के ये मैनुअल स्कैवेंजिंग का सीवेज का अलग अलग लगा के वो टेक्निकल प्रॉब्लम ने बताते हैं। सो प्रॉब्लम बताना, सिखाना और कैसे भी पार्लियामेंट का डाइवर्ट करना एक नीति हो सकती है, करना छोड़ो। बट ये इसका सीवर का अंदर अभी घुसा के लोग का मर रहा है ना, उनका कब रुकेंगे तो बोलना तो जिम्मेदारी सरकार का नहीं है क्या?
वो तो करना पड़ता है ना। इस पे क्यों प्रधानमंत्री इतने चुपचाप बैठ जाते हैं? प्रधानमंत्री आके तो बता सकते ना। हर चीज का स्मार्ट बना, वो स्मार्ट क्या स्मार्ट है? क्या भोपाल सिटी का अंदर आज भी पहले बार नहीं है, अभी तक आठ लोग ने वहां मर चुका, हमारा पास आंकड़ा है। तो कैसे स्मार्ट हो गया वो, वो बताते। दूसरा है वो हर जगह सेफ्टी गियर, सेफ्टी गियर है। क्या सेफ्टी गियर देते हैं? अंदर सीवर का अंदर घुसाना अब सेफ्टी गियर से नहीं बचा सकते, तो इसका तो मैकेनाइज करना, इसका तो एक मशीन निकालना, वो मशीन तैयार करना ये छोटा बात है। ये सरकार वो कुछ भी नहीं करते हैं। अभी कम से कम ये सरकार आने के बाद भी इतने साल से एक छोटा मशीन भी सरकार नहीं बन पाए। सरकार कहते हैं स्टूडेंट्स बनाएंगे, दूसरा बनाएंगे, आईआईटी बनाएंगे। क्या देश पे इतने नागरिक मरने के बाद आईआईटी सॉल्यूशन लेके आएगा? सरकार का पास कोई योजना नहीं है इसका।
भोपाल में हुई मौतों पर हमने बात की सफाई कर्मचारी आंदोलन के प्रभारी pawan valmiki से।
सीवर में मौतें बढ़ने का मेन कारण है कि स्मार्ट सिटी के अंतर्गत जगह जगह जो है सीवर लाइनें डाली जा रही हैं और उसमें जो सुरक्षा के इंतज़ाम हैं उनको ताक पर रखा जा रहा है। इससे ये मौतें की संख्या अब बढ़ रही है और आगे भी ऐसे ही रहा तो और बढ़ती जाएंगी।
सरकार क्या मान रही है, कुछ मुआवजा दे रही है, क्या कर रही है सरकार?
सरकार का काम तो पूर्व भी जो मौतें हुई उसमें टाल मटोल कर रहा। अभी भी काफ़ी लोग जो मारे गए थे सीवर सेफ्टी टैंक में मध्य प्रदेश में, उनको मुआवजा नहीं मिला। उदाहरण के रूप में जैसे अभी रीवा में जो दो लोग मरे थे उनको भी नहीं मिला है और काफ़ी ऐसे और लोग हैं जो सरकार के पास हमारे संगठन ने डाटा दिया, उनको अभी तक कंपनसेशन नहीं मिला है।
ठीक दो साल पहले देश की राजधानी दिल्ली में जो यूनिवर्सिटी है jamia मिलिया इस्लामिया, वहां पर पढ़ने वाले छात्र छात्राओं के ऊपर हमला हुआ था। पुलिस ने बर्बर लाठीचार्ज किया था। लाइब्रेरी और कैंपस के अंदर घुसकर छात्र मारे गए थे, छात्राएं मारी गई थीं। और इसका आक्रोश पास में जो बस्ती है शाहीन बाग, वहां फूटा था। हम सबने देखा था कि शाहीन बाग में किस तरह से औरतें बाहर आई थीं, उन्होंने मोर्चा मोर्चा संभाला था। उन्होंने यह मोर्चा सिर्फ अपने बच्चों के लिए नहीं, उन्होंने यह मोर्चा modi सरकार जिस तरह का नागरिकता संशोधन कानून लेकर आई थी उसके खिलाफ खोला था। और उन्होंने खुलकर कहा था कि यह मिट्टी हमारा दस्तावेज है, हम इसी वतन के हैं, हमारी खाक यहीं पर फना होगी। और उसके बाद हमने देखा था यह शाहीन बाग जो एक संज्ञा थी, जो एक जगह थी, वह सर्वनाम में हो गई, यानी देश भर में शाहीन बाग फैल गया। हर जगह नौजवान से लेकर बुजुर्ग महिलाएं, अधिकतम मुस्लिम महिलाएं मोर्चे पर उतरी थीं और उन्होंने खुलेआम बेखौफ होकर चुनौती दी थी और कहा था कि जो देश का आईन है, देश का जो संविधान है, यह हमारा है और यह हमें यहाँ की नागरिकता हासिल करने का, हमें यहाँ का नागरिक मानने का पूरा का पूरा अधिकार देता है। इसे कोई भी सत्ता चुनौती नहीं दे सकती। आज शाहीन बाग, jamia मिल्लिया इस्लामिया में जो घटना हुई थी उसे याद किया जा रहा है। याद करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसके बाद देश की राजधानी दिल्ली ने यह भी देखा कि किस तरह से इस आंदोलन में जो लोग उतरे थे, जो नौजवान चेहरे थे, उन्हें निशाने पे लिया गया। आज भी उनमें से बहुत अहम चेहरे सलाखों के पीछे हैं, उनके न्याय की मांग चल रही है। आइए चलते हैं प्रेस क्लब और देखते हैं यहाँ पर इस अवसर पर जो प्रोग्राम हो रहा है वहाँ पर क्या मुद्दे उठ रहे हैं।
जब एनआरसी सीएए के बात हो रही थी, when it was being discussed, I actually traveled to Assam. I traveled to the villages and the little islands on the Brahmaputra where we have 1.9 million people. मतलब दो लाख लोगों का नाम निकाल दिया गया एनआरसी से। तो ये एनआरसी क्या है, सीएए क्या है? There is only one time in history when a state has said to its people that we will decide who is a citizen depending on a set of documents that we will approve. And that was in 1935 Nazi Germany, the Nuremberg citizenship law. तो सिर्फ जब <clears throat> हिटलर के राज में 1935 में जर्मनी में ये किया गया था कि स्टेट डिसाइड करेंगे कि सिटीजन कौन है और वो उसी डॉक्यूमेंट्स पे डिसाइड करेंगे जो स्टेट डॉक्यूमेंट्स बनाएंगे और देंगे, लेगेसी पेपर जिसको कहते हैं आप। एक्चुअली ये शुरू हुआ था असम में बांग्लादेशी सिटीजन्स के खिलाफ। अब सीएए भी आ गया तो we are in a situation where although the NRC and the CAA is aimed against the Muslim community without any doubt, it is a fascist, right-wing Hindu government trying to delegitimize Its citizens. But in practice, when you, when you look at even what has happened in Assam, the majority of the people who are not on the NRC are, are not Muslims, because Muslims have been so threatened over there that they have all their documents. But the poor, the Dalits, the Adivasis, the women do not have documents. Is a move by a fundamentalist fascist government to cut the ground from under the feet of citizens.
दोस्तों, आज की तारीख में सिर्फ सच बोलना ही मुश्किल नहीं है, मुश्किल यह है कि जिन मूल्यों पर यह देश आगे बढ़ता रहा है, इस मूल्यों पर देश को आगे बढ़ना चाहिए, हमें, आपको, हमारे परिवारों को आगे बढ़ना चाहिए, उसे पीछे घसीटने की बहुत तेजी से कोशिश हो रही है। यह महज इत्तेफाक नहीं है कि सीबीएसई अपनी परीक्षा में इतना घनघोर महिला विरोधी, मानवता विरोधी टेक्स्ट रखती है। बच्चों से कहती है, उनको पढ़ने को वो टेक्स्ट दिया जाता है जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि आज की जो महिला है वह कितनी खौफनाक महिला है, क्योंकि आज की महिला अपने नाम से पहचानने की कोशिश करती है, अपनी जगह देश के संविधान के हिसाब से बनाने की कोशिश करती है, बराबरी में विश्वास रखती है। यह टेक्स्ट पढ़ने में रूह कांपती है कि इस तरह का टेक्स्ट, इस तरह का पूरी की पूरी जो पैराग्राफ दिया गया था बच्चों को पढ़ने के लिए, वह किस दिमाग से दिया गया होगा, जहां पर यह बताया कि जो महिला है वह अपनी इच्छाओं के लिए जब आगे आती है तो परिवार किस तरह से तबाह होता है, बच्चे किस तरह से बर्बाद होते हैं, आपको स्क्रीन पर इसमें दिखाई दे रहा होगा। लेकिन सवाल सिर्फ इस टेक्स्ट का नहीं है, सवाल उस मानसिकता का है जो इसके पीछे है। हम बार-बार आपको, खुद को, सबको यही आगाह करा रहे हैं कि यह जो दिमाग चल रहा है, यह जो मनुवादी दिमाग है, मनुस्मृति में हमें आपको पीछे ढकेलने की कोशिश है, वहां पर आज के तमाम लोग जो हैं, हम, आप, महिलाएं, बच्चे, बच्चियां, वे सब, उनका जीना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यह बताता है कि महिला का इंसान के तौर पर जीना एक गुनाह है। उस पर जब संसद में सोनिया गांधी जो कांग्रेस की नेता हैं वह सवाल उठाती हैं, उसके बाद उसे वापस लिया जाता है। यह जो सारा दौर या माहौल चलाया जा रहा है कि एक तरफ जब सही सवाल सीबीएसई के एग्जाम में पूछा जाता है कि 2002 में जब मुसलमानों को मारा गया तब कौन सी राजनीतिक पार्टी थी, तब हंगामा दूसरे लोग करते हैं और इस सवाल को वापस ले लिया जाता है। और आप देखिए कि यह जो टेक्स्ट इस समय सामने आया है, यह बता रहा है कि आज की तारीख में अगर सिर्फ महिलाएं नहीं, हम और आप अपनी ज़मीन को बचाने के लिए, अपने कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने के लिए खड़े नहीं हुए, तो शायद जिस तरह के भारत में हम जी रहे हैं वह जीना भी मुहाल हो जाएगा। शुक्रिया।